में मैं संगीता मेरे चैनल का नाम है मनीज इधर साम का दिया बातिशल रहे हैं और सुबस स्पुज़े अच्छा लगता है तो मेरा साम क दिया जला रहे हूं और आज सनी बार है और इखरेशच होता करती का दिया कामॐ अच्छा लगता है मत्टी हैर सर्सो तेल अनुज़ों में और सब लोग जलाते हैं यहां पर अच्छा लगता है यहां पर हर सनिवार को आना और उसी के बगर में यहां पर सीव जी का है भगवान जी तो यहां पर भी मैं अगर बत्ती दिखाती हूं और इधर चारो तरह भगवान जी है तो मैं यहां पर अगर बत्ती दिखाती हू और फिर पुजा भी कर लेती हूं और इदर में घर आचकी हूँ हुँ घर आल ज साम क खाना बनाने के लिए में लग गए हुँ तो इदर मैंने कुखर में डाल भिठा दिया है तो दाल को दो के और इसमे डाल दूँगी और इसमें नमक हलदी और और थोड़ा सा तेल डालके उसको ढख दूँगी और मैंने इधर नमक अधरी डाल दिया है सिम्पल सब और सिम्पल से खाना है तो इधर मैंने और आज सब्जी में मैं बना रही हूं लंबे वाले कद्दू जो होते ना उसकी उसी की सब्जी तो उसको मैं काट लूँगी कद्दू को छोटे छोटे टुक्रों में और प्याज भी लच्छन ब्यद्रक भी सब चीज में काट लेती हूं और कराई हमने लिया है कराई में सरसू का तेल लिया है उसमें हम प्याज डालें उसमें जीरा पहले डालेंगे फिर हिंग जीरा डाल देंगे फिर प्याज डाल देंगे नव्यून सब भूझ लेंगे अधरक और मिर्ची लेया है must Hai मों बच्चों मिर्च लग जाती मुझे हैं मैं इली और कि में यह रख कराही ब्रॉशामने के लोड़ा है है इन सब को हम लगभग 10 मिनट तक भून जेंगे जब तक यह हलका ब्राउन ना हो जाए तब तक हम इसे भूनते रहेंगे धीमियाज पर और भून चुका है हमारा कद्दू और आलू इसमें हम टमाटर दाल देंगे और मसाले भी डाल देंगे जैसे हल्दी पाउडर धन्या पाउडर जीरा पाउडर और मिर्च पाउडर और इन सब को मिला के फिर से हम इनको दीमियाज पर भूनेंगे शुकी सब्जी मैं बना रही हूं और इसको लगभग 5 मिनट और भूनेंगे भूनेंगे इसको और हमने सब्जी को भून लिया है इसको ढग दूंगी और यह सब्जी में हम पानी डाल देते हैं क्योंकि आलू हमारा गलेगा इसलिए थोरा सा पानी डाले हैं सुकी सब्जी के लिए और इधर हमारा सब्जी बन चुका है इसमें हम धन्या का पत्ते डा देंगे और इसको मिला देंगे और इधर हम दाल में तड़का लगा रहे हैं दाल छोक रहे हैं दाल को सिम्पल सा तो इसमें हम सर्शो का तेल लिए इसमें जीरा डाल दिये हैं और इसमें कटा हुआ मिर्ची लसन वह भी डाल देंगे और छोक लगा देंगे दाल को और हमारा खाना बन चुका है बहुत सिम्पल सा ही खाना है पर अच्छा होता है सिम्पल खाना खाने में टेश्टी लगता है तो इधर मेरे बच्चों को लग गई थी बहुत ज़र सी मेरे चोटा वाला बेटा आज खार आए खुद से तो इसको मैं डाल डाल दे रही हूं खा लेता है कभी कभी खा लेता है मन करेगा तो खा लेगा अगर तो इसे एक कर दिछेगा और अभी तक मेरे चैनल को सेस्क्राब कर दिजिए है तो पलीज इससे स्सक्राब कर दिछेगा और के के सामने अभी मेरी इतनी बोलने के आदत नहीं है तो मिलते हैं एक और अच्छी नहीं वीडियो में थैंक यू